नमश्कष गार दोसौं आप शुबत का बहुत बहुत शवागत हैं। दोसों कैश्रहें हैं आप शुबत खरिशियें। उमेद करते हैं कि मात अरानी के शरबाश्ज ये आप शबी बहुत अच्छ होंगे। जिए दोसन आप शुबत को बिनी की आज की जीडियो में आसलियत को बतादी जो कि आपकी जुनकाल के एसी सचाई को बतादी जिनें शुनकर आपको शांती तो मिलेगी शाति जीवनकाल की प्रैश्याद हैं भी खद्म होजाएंगी जो दोसों कुछ एसे ही विशेज बातें इस वीडियो में बताने वाले ही जिने शुन लेंगे जिने अगार आप समझ लेंगे तो दोसों खुसी तो आपको अंदर से बहुत ही ज्यादा होगा शातिक ग्यान आपको इस अपराप्त होगा कि आप भी कहेंगे कि जीवन ही हमारा ध आरे जुन में आपके स्वास करियर में कौन-कौन से सुधार होंगी शाति कौन से विशेज सावधनियां आने वाले दोसेज सार दिनों के इंदर आपको रखनी चाहिए शबी बातें बहुत ही गहरी तरिके से ग्रहों के गोशर पर निर्मित क्या गया है तो दोसों इन्हे प्यारा लाक лекरें और में केली कमेंड बॉक्ड में जय मातादी जरू लिखे माता रानी का शिर्वात प्राप्त होगा जीकााल की शुमेश्ययों आपकी कहत्मों की जिया दोसों तो आई दोसों बात करते हैं श्रुआत करते हैं शब से पहले आपके जिवन के शब से बड यह अच्छा ज्यान है दोस्तों यह ज्यान आपके अंदर रहने का राज बता देगा तो दोस्तों बहुती काल लगा कर इस बातों खुछ ने जिया को यह बात है एक गाउं की एक गाउं में महान रिशी रहते थे एक दिन एक व्यक्ति रिशी के पाश आया उसने पूछा मैं याज जानना चाहता हूं कि हमेशा खुश रहने का राज गया है रिशी ने उनसे कहा तुम मेरे शाथ जंगल चलो मैं तुम्हें खुश रहने का राज बताता हूं रिशा कहकर रिशी और वह व्यक्ति जंगल की तरफ चले रास्ते में रिशी न एक बड़ा शब पत्थर उठाया और उस व्यक्ति को पकड़ा दिया वह पत्थर उठाकर रिशी के शाथ जंगल की तरफ चलने लगा कुछ शमय बाद उसके हाथ में दर्द होने लगा किन्तु वह चुपचाप चलता रहा जब दर्द श्राहर नहीं गया तो उसने रिशी को बताया तो रिशी ने पत्थर को नीचे रखने को कहा पत्थर को रखने पर उस व्यक्ति को बड़ी रहात में शुर हुई रिशी ने कहा यही है परशन रहने का राज व्यक्ति ने कहा है गुरुवर मैं शमज नहीं पाया तो रिशी ने कहा जिस तरह इस पत्थर को एक मिन मिनिट तक हाथ में रखने पर थोड़ा शक कष्ट होता है अगर इसे और ज्यादा उठाए रखेंगे तो दर्द बढ़ता जाएगा उसी तरह दुखों का बोज को जितने ज्यादा शमेत उठाए रखेंगे उतने ही ज्यादा हम दुखी और निराश रहेंगी यह हम सब पर निर्पर करता है कि हम दुखों के इस बोश को एक मिनिट तक अपने पास लखें या फिर जिन्दिगी भर अगर तुम खुश रहना चाहते हो तो दुख रूपी इस पत्तर को शिगरी नीचे रखना शिकलो और होश के तो उसे उठाओ ही नहीं जिया दोसों गुरुदेब का यहां ग्यान अगर आपको अच्छा लगा हूँ शमज में आई हो तो दोसों वीडियो को एक प्यारा से लाइक ज़रूर ही करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में दें जैस रिकिशना राधिरा दे तो आई दो सुबशी के शाल बात करती ही कि आने वाले दो से चार दिनो के अंदर आप शिवे की जुनकाल में कौन-कौन शे बड़े महत्पुन बदला होंगी जिया दोस्तों हम आप शिवे को बता दे कि पिछले कई शमयों से पिछले कई शालों से आपके शाथ हिचा देखा जा रहा है कि आप जिनके कभी बहुत यदा अपने थे यानि कि दोस दोसों हम आप शिवे को बता दे कि यह वही लोग है जिनके लिए आपने अपने जिवन की शारी खुशियां उनके उपर निशावर कर दिया था और दोस्तों यही लोग आज आपकी खुशी देखना नहीं शाते जब आप खुश होते ही तो दोस्तों इनके अंदर जलन भूश होने लगती है दोसों कि ने बहुत कुप कहा है कि जूट कहते हैं लोग कि हम शब मिट्टी के बने होते हैं मैं शेक कई अपनों शिवाकिभू जो पत्थर के बने हैं जया दोस्तों और आपके वी जुनकाल में इस दौरान कुछ एसा ही देखनों को मिल रहा है जया दोस्तों और यहां आपको एक चीज का ध्यान देना है कि दोस्तों अब आप अपने जुनकाल में जो भी करेंगे समल कर करें कि दोस्तों अब आपको अपने जुनकाल में शमलना बहुत ज़रूरी हो गया है जिया दोस्तों और दोस्तों जो आप पहले गलतियां करते थे उ यानि कि दोस्तों किसी की मीठी मीठी बातों पर आपको अब बिल्कूल भी नहीं आना है किसी भी इंसान के चेहरे पर आपको नहीं जाना क्योंकि दोस्तों चेहरे से बड़ा नकाब और कोई नहीं हो शकता लोग आपके शामने अच्छाई का दिखावा करते हैं और अच्छ लोग आपके शाथ तरह तरह की शलाही देंगी लेकिन आपका हिर्दय जिन में आपका दिल दिमाग शपोट कर रहो यानि कि दोस्तों सोच शमज कर ही आप खुद से अब निर ले लें जिया दोस्तों लोगों की चिकनी चुपड़ी बातों में आकर आपने बहुत यादा गलतियां कर दी है लेकिन दोस्तों हम आप शिबी को बताना चाहेंगे कि अब आप उन्य जुनकाल में या गलतियों को बिलकुल भी ना दो रहाएं जिया दोस्तों यानि कि दोस्तों आप शबी जोवी भेशा लेंगे खुद से ही लेंगे आप किशी लोगों पर विश्वास करना अब छोड़ दें कि दोस्तों इशाग करके आपने पहले भी धोखा खाया है वर आपको विश्वास करना ही है तो दोस्तों अपने मेहनत पर करें अपने परिश्रम पर भरोशा रखें और दोस्तों अपने इश्वर पर अपने भगवान पर भगवान शुंदेव पर यकीन करें दोस्तों आपकी करमों का अफ्फल भगवान शुंदेव अवशी देंगे दोस्तों आपको शुपलता भ या फिर इंसान हो अकेले बेटकर रोना भी मौत से कम नहीं जहां पर सवाल भी आपका होगा और जबाब भी आपकी होगे इसके शादी दोस्तों खुद पर थोड़ी वफा कीजिए और जो आपको दर्द दे उसे दफा कीजिए आप अपने उपर जितना होश के फोकस रखें ध्यान रखें कि दोस्तों कई बार आप लोग दोस्तों को खुश करने के चकर में अपने आपको भूल जाते हैं और अंत में वही लोग आपके दिल पर बहुती गहरा दर्द छोड़ जाते हैं बहुती गहरा घाव छोड़ जाते हैं इसलिए दोस्तों आप शुबीर से बस यकीन रखते हैं शीव परकार दोस्टों यकीरं रखें आपको शबलता जरूरी मिलेगी जे अगोसों और आने वाले दो से 4 दिनों के अंदर भी आप कुछ यसे ही प्रस्तिति का निर्मान होने वाले हैं जेदूस्टों तो दोस्टों आने वाले दोसी चार दिनों के अंतर आपको कौश विसे शावधनिया रखनी है कौश कपरी आपको मिलेंगी आपका लव लाइफ श्वास्त केरियर किस परकार वैतित होने वाले हैं आगे वीडियो बात करने वाले हैं तो दोस्तों वीडियो आगे भी बहुत यदा गहरी होंगी इन्ह कुछ शमय जरूर वहितित करें इससे आप अपने आपको तरह मुक्त और उर्जावान महसुद करेंगे युवाओं को भी मैटपन उब्दल दियां मिलने के योग बन रहे हैं और इसको प्राहत दोस्तों यश में अगर आपकी शावधनी को रिकर बात करें तो दोस्तों ध दूस्तिक के बजाए शांतिपुर्ण तरीके से हल करने का प्रयाश करना चाहिए यह आपके समझदारी होगी और दोस्तों किज़े भी परकार की याद्रा यह में नहीं करें तो आपके लिए इसमें अच्छा रहने वाली हैं इसको प्राहत दोस्तों यह में आपके लिए आपको बता दें कि यह शुमें आप अधिक सकार्तमक या फिर अधिक नकार्तमक भी हो शकती हैं इसलिए दोस्तों परस्तिती को जैसा है वेशे ही देखने की कोशिश करें अपनी भावनों को दूर रखकर प्रैक्टिकल रहने की आपको इसमें अवश्य रहता होंगी करें यह भी व्यक्ति की खिलाब आपको किशी व्यक्ति द्वारा भढ़काएं भी जा सकता है तो दोस्तों इन व्यक्तियों पर बिल्कुल विश्वास न को रहें और किसी से लडाई जवड़े करते करने श्वेश में आपको शाहधार नहीं यह आपके लिए बैतर होंगे और आपको बता दे कि किसी भी निर्ले को लेने में दिल के अप्रिक्षा आपको अपने अंदर आत्मा का आवाज शुनना चाहिए दोस्तों आपका कर्म और प्रुशार्थ आपके हर काम में शफलता और पलबदी परदान करने वाला है तो सो घर की गतिवदियों में भी आपक करें यह आपके लिए बैतर होगी और इश्कुप्राद दोस्तों यह में आपके लिए शुमें होगे दोस्तों आपके उपर अपयाश हावी हो शकता है जिसकी वज़ता से शकार्तमक हो रही घटनाओं में भी कुछ नब कुछ जो है नकार्तमक बातें आप ढून लेंगे दोस्तों यह शुमें आपके अंदर बढ़ रहे डर के वज़शे आप जो है आगे बढ़ पाना आपके लिए थोड़ा सा मुस्किल भी होगा मांसे की जिरता प्राप्त करने के लिए हनमान चले इच्छा का पार्ट करना यह शुमें आपके लिए लावदायक रहने वाले ह दोस्तों आपको बता दे कि कोई भी काम जल्दवाज में ना करके पहले उसके शारे पहलू पर अच्छे तरह से सोच बिजार कर ले क्योंकि दोस्तों शमय को अनुकुल बनाने के लिए कुछ मेरत करने पड़ेगी विद्यार्थियों को भी परतिस परदा शमंदी कारियों में शफलता मिलेगी आपके आत्मीश्वात सथा कारी शमता भी यश्मे निखरने वाले हैं लेकिन दोस्तों यश्मे आप घर के बड़े बजुर्गों वरिष्ट व्रतियों का उचित सम्मान करें और उनका अश्रवाद वरिष्ट शला आपके लिए यश्मे वर्दान रह करने वाले हैं और इसके प्रांद दोस्तों यश्मे मांसिक रूप से आप अधिक गंबीर और श्वस्त महसुत भी करेंगे जिस विसेफ को पाने के लिए आप प्रयत्म कर रहे थे दोस्तों उसके बारे में आपका आत्मीश्वास और अधिक बढ़ेगा दोस्तों आपको बागवानी तथा प्रकिरति के शम्य प्रहकर वहितित करें इसे दोस्तों आपको मांसिक सुकून की प्राप्ति होगी अपनी परतिभाओं को और अधिक निकारने का प्रयाश करें दोस्तों के शाथ भी बैतरीन शमय वहिश्मे वहितित होगा और इश्कु प्राहत दोस्तों यह समय आपके केरियेट के लिए जो समय होगे दोस्तों आपको बताते हैं कि जल्दी वह फिर ज्यादा मुनाफ़ा कमाने के चकर में किसी परकार के अनितिक कारे में रूची ना ले और इश्कु प्राहत दोस्तों यह समय मारकेटिंग शमय कारे में लगाएं कुछ शकारतमक शंपर के अस्थापित होगे क्योंकि दोस्तों अभी शमय जो है उतना उप्यूगत आपके लिए नहीं रहने वाले हैं कुछ शमय के लिए उचित समय का इतजार आपको करना जरुरी होगा और इसके साथ ही दोस्तों आपको बता दे कि मिडिया अथवा फौन दोवारा आपको कोई महत्मून अनुमन भी अंत में प्राप्त हो सकता है आर्थी की सित्ती भी शमय थोड़ा सा बैतर होने वाली है और इसके प्राहत दोस्तों यह आपके लव लाइप के लिए जिवन क आपको बता दे कि पती-पत्नी की बीच रोमेंटिक शमंद रहेंगे प्रंतु अपने और जो है टोका टाली वाले स्वभाव को थोड़ा बदलने का प्रयाश करें यह आपके लिए बैतर होने वाले हैं और इसके प्राहत दोस्ते में आपकी स्वास्तियाने सेहत को लिकर बात करें तो दोस्तों सारीक वा फिर्माश्तिक ठकान हावी हो सकती है यह में वर्तमार नकार्तम को वातारों शेपना बचा वश्क करें यह आपके स्वास्तियाने में बहतर होने वाले हैं